हेलो एवरिवन वेलकम बैक तू मैं यूटूब चैनल तो आज हम बनाने वाले हैं लोकी बड़ी आलू की सबजी जो खाने में बहुत ही ज्यादा टेस्टी होता है जो लोग नहीं भी खाते हैं वो भी खाएंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमने लिया है आधी किलो का लो की है और बहुत ही ज्यादा सौप्ट हो जाएगी यह देखिए हमने इसके मीडियम साइज के टुक्रे कर लिये हैं अब हमने लोकी को गमले में पानी में डाल करके रख दिया है ताकि लोकी जो है वो काली ना पड़े और यह हमने ग्रेवी बनाने के लिए एक टमाटर लिय है अब हम लेंगे कड़ाई में हमने डाला है दो चमस तेल और उसमें डाल देंगे बरी बरी को बूले नहीं याद रखना है कि लो फ्लेम पे यह में बरी को भूबना में नहीं तो बरी जो मारा जल जाएगा और इसे हमने कटोरी में पहले से ठंडा पानी रख रखा है इसमें हम डाल देंगे सारी बड़ी को और इसे ठक देंगे अब हम लेंगे तेल, तेल हमने सर्सों का ही उज़ किया है, अब हम डालेंगे इसमें आधा चमज जीरा, आधी चमज हींग और एक चमज पीली वाली सर्सों, सबको साथ में भूल लेना है, इसके बाद हम डालेंगे इसमें कटा हुआ प्यास, और साथ में डालेंगे हम हरी मी अब नर्गाओं मिर्च पॉल्ड बहुत पॉड़र ताकि कम साल के लिए ढ बाने के निकाली के पानी में से भी मिक्स कर देंगे अब इसे एक बार इसे निकाल कर देख लेंगे कि यह कितना पपाए देख सकते हैं आप लोग और बहुत ही कम पका है इस चक कर के देख लेंगे ताकि जले ना ये अब इसे फिर से 5-6 मिंट के लिए हमने ढग दिया है आट मिंट हो गया है तो आप देख सकते हैं 50 परसंट लगभग हो गया है तो अब इसमें डालेंगे गरम मसाला गरम मसाला को मिक्स कर लेंगे और अब इसे डखने की ज़रूत नहीं है यह देखिए हमारा लौकी बड़ी आलो की सबजी तयार है अगर आप लोगों को हमारी रेसिपी अच्छी लगे हो तो लाइक एंड रिस्क्रेप ज़रू करें दन्यवाद